टुम में ब्धाका करें, तो इस वीडूए में बाद करूँ गा, था 2 जाएलेंड वीजा और ने डायबरल, टुरिश्य वीजा और थाईलेंड टॉरिश्य वीजा और बात करता हूं वीजन अडाबल के बारे में फर्स्ट नंबर तो गाइस वीजन अडाबल में कुछ नहीं करना होता है सिर्फ आप फ्लाइट लो और थाइलेंड इंटरी लो उसके बाद वहां पर आपको वीजन अडाबल का फॉर्म को फिल करो अपने फोटोग्राफ डाल दो और उसके अलाबा आपको कुछ कुछ देने पड़ेंगे डॉक्मेंट्स वहां पर आपको सो करने होंगे वह मांग सकते हैं वह फ्लाइट टिकट और एककमडेशन जो आप वह रहने बाले हो और दस अजार बात लोकल करेंसी में या फिर डॉलर में भी रख सकते हो अगर आ लंबी लाइन अभी चल रही हैं कि वीजन अडायबल फी फी है तो 2000 जो बात जो कि इंडियन के रहन से में तकरिवट 45 रुपे बनते हैं वह अभी चल रहा है फ्री तो अगर वीजन अभी फी चल रहा है तो मैं बिल्कुल रिकमेंड करूंड कि अभी जा कि आप वीजन अप्लाय मत करो बट्या मैं गया था पहली बार 2018 में अक्टूबर 2018 में फ्री वीजन नहीं चल रहा था तो मैं अपना वीजन लेके गया था और गाइस अगर आप वीजन अडिया में तो आप कैसे ले सकते हो इसके वारे में बात करता हूं तो मैं इंडिया में वीजा दो बार लिया हूं एक बार लिया हूं टूरिस वीजा एक बार लिया हूं ट्रांजिट वीजा तो सबसे पहले बात करता हूं टूरिस वीजा के बारे में सबसे अच्छी बात क्या होगी टूरिस वीजा लेने पर कि आप थैलें में रहा सकते हो फीजिभ चार्ज करती है 215 रुपए, मैंने चायना वीजा के लिए 28 रुपए दिया था, और और ज़िया वीजा के लिए 215 रुपए गासपास लेते हैं, बट सिर्फ रूप करते हैं, 215 रुपए, तो फासबास रिख्याब करते हैं, पासपॉर्ट चाहिए, आपकी 6-1 बै या स्वाए। बाइबिजा मांग रहे हो, अभिख होगो होगोग मेने अपर चाहिए ऑप आप की मे immers करना पढ़ेगा एसे स्टेटम से करना का स्टांप शु करना पढ़ेगा अगर आप पो सांपी ब्रकषा सो खरीदते हो दो आप एस रसीद्ट को ऐसे थो संबित करना होगा ज़ा किके स्टेटमेंट जो इनamente 50-800 वसकी लिमिट होनी चाहिए और बस 25-100 रुपेस की वीजव फी है और 215 रुपे आपकी हो गई भीएपस की फी यह सब सोगर दोगे आपका वीजा दो दिनों में आ जाता है ये सारे चोचेश अपको मैंने आपको बताए तो आज अफलाई करोगी तो परसों मानके चलो आजाता है मेरा दो बार मेने कलकत जा रहा हूँ, but as a transit, so मैं इंडिया से थाइलंड गया और थाइलंड से किसी दुसरे कंट्री, आप वापस इंडिया नहीं आ सकते त्रांजिट विजा त्रांजिट विजा तभी आप अप्लाई कर सकते हो जब आप थाइलंड की थुरू किसी दूसरे कंट्री जा रहे हो, य आपको सिफ सिफ एक्स एक्सक्र शुक्रमेंट देना होगा कि त्रज्ट कंट्री जो जा रहे हूं मान के चलो में इंडिया से गया धायिन और भीत想र डिक़्ाना पड़ेगा तो इस एक ठॉस्टा आक ऴीजा उता वह चाहिं वो दिखाना पड़ता है ् मेरे कैस में में फिस पैसे गंप में नहीं थे तो मैंने पने पापा का दिखाया था भाग स्षát matter and एक चाहिए इसपांसर से प्लेटडर दो अतोफ का आपको अपने पापां से थे रर लिख्वानाДа पड़े from father तो NOC होता है कि parents के तरफ से कोई उनको objection नहीं कि आप अक्रेले जा रहे हो 16 साल से 18 साल की बीच ये लेटर चाहिए होता है अगर 16 साल से पहले आप नहीं जा सकते हैं केले बहुत सारे country का रूर होता है तो ये थी talent की information होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और कोई information आपको जानने है तो आप comment section में पूछ सकते हैं और इस वीडियो को like और चैनल को subscribe करना ना भोलें Bye bye, मिलते हैं अगले वीडियो में